डियर स्टूडेंट्स, इंडिफिनिट प्रोनाउन में एक टॉपिक इंडिफिनिट प्रोनाउन पढ़ाते समय छूट गया था, तो उस टॉपिक को हम दोबारा समझा दे रहे हैं आपको। Remaining part of indefinite pronoun, हमें बताना चाह रहे थे कि इंडिफिनिट प्रोनाउन में ओ एन ई वन भी आता है, ये भी इंडिफिनिट प्रोनाउन का काम करता है। वन भी इंडिफिनिट प्रोनाउन के अंतर्गत आता है, ये भी इंडिफिनिट प्रोनाउन के अंतर्गत आता है। इसमें एक चीज समझना है कि जब O N E one indefinite pronoun का काम करता है तो ये अपने साथ जो पॉसेसिव केस होता है ये हमेशा वंस लेता, O N E apostrophe S one's लेता है, इस तरह नहीं लेता ओ एन ई एस ये नहीं लेता है, ओ एन सी ई नहीं लेता है, सब गलत है, ये दोनों गलत है। पॉसेसिव रूप अपना O N E apostrophe S लेता है। पॉसेसिव केस जब हम पढ़ा रहे थे नाउन के फंक्शन में तो उसमें भी इसका प्रयोग मैंने बताया था, वीडियो देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा उसमें भी। तो याद रखिए, जब O N E one indefinite pronoun के रूप में कार्य करता है तो पॉसेसिव के रूप में हमेशा O N E apostrophe S का प्रयोग होता है। जैसे देखिए, सेंटेंस रहेगा, परीक्षा में आएगा, one should do dash duty. बहुत ध्यान से समझिएगा। अब यहां पर ऑप्शन आ जाता है his, one's, O N E S, one's, और ऑप्शन आ गया हर, कुछ भी दे दिया चार में से। अब इसमें आपको सही भरना है, इसमें आपको सही भरना है। वन शुड आया है, वर्ब आ गया है, इसके मतलब ये किसका काम कर रहा है, इंडेफिनिट प्रोनाउन का काम कर रहा है, इंडेफिनिट प्रोनाउन का काम कर रहा है। इंडेफिनिट प्रोनाउन के रूप में वो ओ एन ई वन आया हुआ है क्योंकि इसके तत्काल बाद वर्ब आ गया है, तो ये अपने साथ जो पॉसेसिव केस होगा, पॉसेसिव रूप होगा, ये हिज नहीं लेगा। हिज कब होता, जब यहाँ ही होता तब हिज होता। ये क्या लेगा, वंस लेगा। क्या लेगा, O N E apostrophe S. ये मॉडल एकदम गलत है, ये एकदम गलत है। यहाँ सी होता तब हर होता, या सी होता तब हर होता यहाँ, या किसी लड़की का नाम होता तो हर होता।
बात समझ में आ रहा? ओ एन ई वन हमेशा अपने साथ पॉसेसिव रूप में O N E apostrophe S लेता है। लेकिन ध्यान रखिएगा एक चीज और, लेकिन जब संख्या में से एक की बात हो रही हो, संख्या ज्यादा हो, अनेक हो, उसमें से एक की बात हो रही हो, तो मैस्कुलिन जेंडर के लिए हम मैस्कुलिन जेंडर के लिए हम हिज का प्रयोग करेंगे, फेमिनिन जेंडर के लिए हर का प्रयोग करेंगे। जैसे सेंटेंस देखिए तब समझिए, सेंटेंस लिखेंगे तभी समझ में आएगा। जैसे देखिए, one of us, one of us has up, है दोनों लिख दे रहे हैं, given up once his honesty. देखिए समझिए, बहुत ध्यान से समझिए, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, याद रखिए। अब इसको सही करना है कि इसमें हैज रहेगा कि हैव रहेगा, वंस रहेगा कि हिज रहेगा। अगर ये दिमाग में आप रखे हैं, दिमाग में पहले से कि ओ एन ई वन देख लिए, ये इनडिफिनिट प्रोनाउन का काम कर रहा है, देख लिए दिमाग में है पहले से फीड है, तो आप क्या कर दीजिए, वंस लगा दीजिए, तो, तो इसमें तो गलत हो जाएगा। संख्या में से एक की बात हो रही है, वन ऑफ अस, हम में से एक, संख्या रही होगी ढेर सारी संख्या, उनमें से एक की बात हो रही है, वन ऑफ अस। ध्यान दीजिएगा, जब वन ऑफ अस आ जाएगा तो वन ऑफ अस, अब देखिए तो ये क्या है, ऑफ क्या है, ये प्रीपोजिशन है, समझिए पहले ध्यान से, ये प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन और ट्रांजिटिव वर्ब अपने साथ हमेशा क्या लेते हैं, ऑब्जेक्ट लेते हैं, लेते हैं ना। तो ये तो आपका प्रीपोजिशन हो गया, और प्रीपोजिशन के अनुसार ए अस हमारा क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया, इसे अस ऑब्जेक्ट होता ही है, ये ऑब्जेक्ट का काम हो गया। अब ऑब्जेक्ट के अनुसार तो वर्ब लगता नहीं है, ऑब्जेक्ट के अनुसार वर्ब नहीं लगाए जाते हैं, वर्ब लगता है किसके अनुसार, सब्जेक्ट के अनुसार लगता है। तो ये वन के अनुसार सब्जेक्ट लगेगा तो क्या होगा, हैज होगा, हैव नहीं होगा। क्या होगा, देखिए वन ऑफ अस हैज, देखिए हैज हो जाएगा। ऑब्जेक्ट के अनुसार वर्ब का प्रयोग नहीं किया जाता, सब्जेक्ट के अनुसार वर्ब का प्रयोग किया जाता। सब्जेक्ट हमारा ये हो गया, वन हो गया ना, तो यहां लगे हैज। गिवन अप माने छोड़ दिया है, given up third form of the verb. अब क्या होगा, उनमें से एक, संख्या में से एक है, तो यहां पर हिज का प्रयोग होगा, his honesty.
हम में से एक ने अपनी ईमानदारी छोड़ दी है, यहाँ हिज आपका सही होगा। अगर यहाँ वंस आप लिख देंगे तो गलत हो जाएगा। ठीक है, वंस कब सही होता, वंस कब सही होता, जब सेंटेंस ऐसे लिखा होता। देखिए वन, देखिए ध्यान समझिए इसको, one should not give up, give up his की वंस ऑनेस्टी। अब देखिए, अब इसमें वन अकेले है, केवल केवल वन इंडेफिनिट प्रोनाउन के रूप में आया है, इसके बाद ये वर्ब आ गया है, ये इंडेफिनिट प्रोनाउन के रूप में आया है, इसलिए वन के स्थान पर ये वंस होगा, हिज नहीं होगा। देखिए वन क्या जो पॉसेसिव रूप होगा वंस होगा, तो सही होगा one should not give up one's honesty, his honesty नहीं, गलत हो जाएगा, वंस ऑनेस्टी होगा। One should not give up one's honesty. आगे बात समझ में, ये बात का ध्यान रखिए हमेशा। लेकिन यहाँ तो मैस्कुलिन जेंडर तो हिज लगा दिया गया, लेकिन मान लीजिए फेमिनिन जेंडर है तो कैसे, तो वहाँ पर हर का प्रयोग करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे, हर का प्रयोग करेंगे। जैसे वन ऑफ द गर्ल्स, क्या, one of the girls obtained, obtained 80% marks in one's या हर एग्जामिनेशन। ये जान लीजिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, छोटी छोटी चीज़ें लेकिन बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत ध्यान से समझना है इसको आप। वन, अब लड़कियों में से एक लड़की की बात हो रही है, जब संख्या में से एक की बात होगी तो मैस्कुलिन के लिए पॉसेसिव केस में हिज और फेमिनिन के लिए हर का प्रयोग करेंगे, बताए है ना। देखिए कई लड़कियों में से एक लड़की की बात हो रही है, तो यहाँ पर क्या है, वर्ब क्या होगा, one of the girls has, have नहीं होगा, एक लड़की, ये तो आपका ऑब्जेक्ट हो गया, ये तो आपका ऑब्जेक्ट हो गया, और इस ये प्रीपोजिशन है, ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया। अब प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट के अनुसार वर्ब लगता नहीं है, किसके अनुसार लगता है, किसके अनुसार, सब्जेक्ट के अनुसार लगता है। तो वन हमारा सब्जेक्ट हो गया, तो वन के साथ हैज लगेगा, हैव नहीं लगेगा। ठीक है, यह ये तो जो सेंटेंस लिखा हुआ था ये गर्ल्स के हिसाब से हैव तो सही लग रहा लेकिन गलत है। ये ऑब्जेक्ट है ना, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, और ऑब्जेक्ट के अनुसार कभी भी वर्ब का प्रयोग नहीं होता है, हमेशा सब्जेक्ट के अनुसार होता है। तो one of the girls has क्या होगा, देखिए one of the Girls has obtained, obtained या गाट या गाटेन, गाटन भी होता है, 80% मार्क्स इन हर एग्जामिनेशन होगा। क्या होगा? हर आपका सही होगा, इन हर एग्जामिनेशन। आ गया समझ में? ये ध्यान रखना है आपको कि कईयों में से, कईयों में से जब एक संख्या में से जब एक की बात होगी तो मैस्कुलिन के लिए हिज, हिज मतलब ही, हिम, हिज, और फेमिनिन के लिए सी, हर, हर का प्रयोग होगा। ठीक है, भूलेंगे नहीं आप। ये इनडिफिनिट प्रोनाउन का रिमेनिंग पार्ट था, हमने आपको बता दिया। ठीक है, ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा बिल्कुल। देखते रहिए, पढ़ते रहिए, समझते रहिए। अब अगले टॉपिक के साथ हम उपस्थित होंगे। Thank you, that's all.